तो प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। प्यारे विद्यार्थियों, मैं आज आप सभी को वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा नौवीं गणित विषय के पेपर का फुल सॉल्यूशन बताने वाला हूं, तो इसलिए प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर आपने आधा अधूरा वीडियो देखा तो आपको इसमें से आपको कुछ भी समझ में आने वाला नहीं है। तो प्यारे विद्यार्थियों, मैं आप सभी को वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा ग्यारह नौवीं गणित विषय का पूरा का पूरा सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, तो इसलिए सभी लोग पूरा वीडियो जरूर देखेंगे, जिससे कि आप सभी को वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा ग्यारहवीं नौवीं गणित का पूरा सॉल्यूशन आपको अच्छे से याद हो जाए। तो सभी कुछ आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, यानी कि किस प्रकार का question paper आपका परीक्षाओं में आएगा, क्या सॉल्यूशन उसका बनकर सामने निकलेगा, सभी कुछ आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो इसलिए पूरा वीडियो देखकर जरूर जाइएगा। अगर आपने आधा अधूरा वीडियो देखा तो इसमें से आपको कुछ भी समझ में आने वाला नहीं है। पूरा का पूरा question paper देखकर जरूर जाइएगा, जिससे कि आपको पूरा question paper आसानी से समझ में आ जाएगा। ए टू जेड प्रत्येक चीज़ें आज को मैं आपको इसी वीडियो में प्रोवाइड करवाने वाला हूं, तो इसलिए सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि पूरा वीडियो देखकर जरूर जाइएगा, जिससे कि आप सभी को वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा नौवीं गणित विषय का पूरा question paper आसानी से समझ में आ सके। प्यारे विद्यार्थियों, जितने भी विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहे हैं उन सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, जिससे कि आप सबको हमारे द्वारा अपलोड होने वाले वीडियो बराबर आप तक पहुँचते रहे और आप सभी लोग इन चीज़ों को अच्छे से नोट कर सकें। तो चलिएगा प्यारे विद्यार्थियों, देखते हैं और समझते हैं कि वार्षिक परीक्षा पेपर कक्षा नौवीं गणित विषय का आपका question paper कैसा आएगा, कितने सारे क्वेश्चन इसमें से आपसे परीक्षाओं में पूछे जाएंगे, वन बाय वन करके प्रत्येक चीज़ों का सॉल्यूशन आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो बिल्कुल लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आपको आपका question paper आसानी से पूरा समझ में आ सके। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हुए देखते हैं कि आपका question paper किस प्रकार का आएगा, कितने सारे क्वेश्चन इसमें से आपसे पूछे जाएंगे। सर्वप्रथम मैं आपको बता दूं कि आपका जो क्वेश्चन नंबर छः होगा ना, वो ये होगा। यहाँ से आप देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर छः ये है। देखिएगा क्या लिखा है, बिंदुओं जीरो आठ और माइनस आठ पाँच के कोटि एवं भुज लिखिए। तो इसके कोटि और भुज क्या होते हैं वो भी हम देख लेते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हम देख रहे हैं, चलिएगा देखते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर छः का उत्तर ये दिया गया है। तो देखिएगा भुज इसमें जीरो हो जाएगा, कोटि आठ हो जाएगा और भुज इसमें माइनस आठ होगा और कोटि इसमें माइनस पाँच होगा। तो इस प्रकार से आपको ये पूरा सॉल्यूशन बना लेना है, जो कि क्वेश्चन नंबर पाँच का सॉल्यूशन है, क्वेश्चन नंबर छः का पूरा सॉल्यूशन है। तो आप लोगों को ये पूरा इस प्रकार से बना लेना है। तो चलिएगा आप आगे बढ़ते हैं और आगे की चीज़ों के आंसर देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो, तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर सात क्या पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर सात को पहले पढ़ लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर सात में आपसे क्या पूछा गया है।
तो देखिएगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सात में आपसे पूछा गया है, न्यून कोण, अधिक कोण, समकोण तथा शीर्षाभिमुख कोण को चित्र सहित आपको समझाना है। तो क्वेश्चन नंबर सात आप यहाँ से अच्छे से नोट कर लीजिएगा। इस प्रकार से आपसे प्रश्न पूछा जाएगा। तो चलेगा, अब इसका आंसर भी हम देख लेते हैं कि न्यून कोण, समकोण और शीर्षाभिमुख कोण को आपको किस प्रकार से पूरा समझाना है। तो देखिएगा इस प्रकार से आपको ये पूरा समझा देना है। ये न्यून कोण है। तो न्यून कोण किसे कहते हैं, तो इसकी परिभाषा आपको इस प्रकार से लिख देना है कि 90 डिग्री से कम और जीरो डिग्री, जीरो डिग्री से 90 डिग्री तक का जो कोण, 90 डिग्री के अंदर तक का जो कोण होता है ना, वो न्यून कोण कहलाता है। यानी कि ये 90 डिग्री का हो गया, 90 के अंदर अंदर का जो कोण होता है वो न्यून कोण कहलाता है। तो आगे आप देख सकते हो ये न्यून कोण की परिभाषा देखिएगा क्या लिखा है, जीरो और नब्बे के बीच के कोण को न्यून कोण कहते हैं। इस प्रकार से आपको पूरा लिख देना है। और आगे पूछा गया समकोण, तो समकोण किसे कहते हैं, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो समकोण ये बना गया, यानी कि 90 डिग्री का कोण जो होता है ना समकोण होता है। किस प्रकार से आपको लिखना है, 90 डिग्री के कोण को समकोण कहते हैं। इस प्रकार से आपको पूरा ये लिख लेना है। और उसी के नीचे आप यहाँ पे देख पा रहे हो, देखिएगा क्या लिखा है, अधिक कोण। अधिक कोण किसे कहते हैं, 90 और 180 के बीच के कोण को अधिक कोण कहते हैं। तो इस प्रकार से ये आपको पूरा लिख लेना है कि अधिक कोण किसे कहते हैं। तो ये पूरा आपने इसको समझ लिया होगा। और उसी के नीचे आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि शीर्षाभिमुख कोण किसे कहते हैं। तो ये जो आप देख पा रहे हो यहाँ पर ये शीर्षाभिमुख कोण बनाया गया है। इस प्रकार से आपको पूरा ये बना लेना है। तो चलिएगा आप क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर आठ में क्या पूछा गया है आपसे। तो क्वेश्चन नंबर सात के बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, तो देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर मेरे द्वारा जो सबसे पहले वीडियो बनाया जा रहा है इसमें मैं आपको सबसे पहले क्वेश्चन नंबर छः से लेके तेईस तक का पूरा का पूरा सॉल्यूशन देने वाला हूँ। यानी कि हम सबसे पहले दो नंबर वाले, तीन नंबर वाले और चार नंबर वाले प्रश्नों का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के लिए आपको एक अलग से वीडियो देखना पड़ेगा, यानी कि मैं इसमें सिर्फ आपको वही क्वेश्चन बताऊँगा जिनके आंसर आपको इस प्रकार से लिखने हैं। तो क्वेश्चन नंबर आठ में आपसे पूछा गया है, देखिएगा साठ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ये दो नंबर में क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो चलेगा इसका उत्तर भी हम देख लेते हैं कि किस प्रकार से आपको इसका उत्तर तैयार कर लेना है। तो क्वेश्चन नंबर आठ जो दिया गया था उसका राइट आंसर यहाँ पर है। माना कि गोले की त्रिज्या आर है, तब हम क्या करेंगे, आर बराबर सात सेंटीमीटर मान लेंगे और गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र यहाँ पर हमको लगा देना है। किस प्रकार से देखिएगा, चार पाई आर स्क्वायर ये इसका सूत्र है। तो चार की जगह चार रहने दिया और आर स्क्वायर जो था ना, आर क्या था, सात था, इसकी जगह पे अपन ने सात के ऊपर स्क्वायर था तो इसलिए हमने सात को दो बार गुणा करके लिख दिया, सात गुणा सात। अब पाई का मान लिख दिया बाईस बटे सात, तो इस वाले सात से इस सात को काट दिया। अब बचा क्या अपने पास में चार गुणा बाईस गुणा सात। तो इस प्रकार से अगर पूरे का गुणा करेंगे तो ये पूरा आ जाएगा। इस प्रकार से आपको इसका सॉल्यूशन बना लेना है। तो चलिएगा आप अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ में आपसे क्या पूछा जाएगा।
तो क्वेश्चन नंबर नौ में आप देख पा रहे हो, तो देखिएगा यहाँ पर क्या लिखा है, इकतीस और पैंतीस की निम्न सीमा और ऊपरी सीमा ज्ञात कीजिए। या आपको ये बताना है या आपको ये बताना है, इन दोनों में से बड़े ही सरल क्वेश्चन है। आप सभी लोग इसको देख सकते हो, या तो आप ऊपर वाला कर लीजिएगा या नीचे वाला आप हल कर लीजिएगा। तो चलिएगा हम इसका हल भी देख लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर नाइन का हल किस प्रकार से आपको पूरा लिखना है। तो देखिएगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन का अथवा वाला हल किया गया है। तो देखिएगा क्या दिया गया था, इसका वर्ग अंतराल आपको निकालना था, तो दोनों को जोड़ना है और जोड़ने के बाद में आपको क्या करना है कि इसमें दो का भाग दे देना, तो ये कितना आ जाएगा, अड़तीस दशमलव पाँच इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से पूरा का पूरा आपको मैंने क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर बता दिया है। तो प्यारे विद्यार्थियों, अगर आप सभी ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि आप सबको हमारे द्वारा अपलोड होने वाले वीडियो बराबर मिलते रहे। प्लीज़ आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि वीडियो हमारे द्वारा जैसे अपलोड होते हैं आपको बराबर मिलते रहे। तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर दस का उत्तर देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर दस में आपसे क्या पूछा जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर दस का उत्तर भी देख लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर दस में आपसे क्या पूछा गया है। तो देखिएगा यहाँ से क्वेश्चन नंबर दस में तो बड़ा ही आसान सा सवाल है ये, दस पंद्रह बारह पंद्रह को तीन से भाग आपको देना है, यानी कि इसमें आपको भाग देना, तो भाग दे के तो आप वैसे भी देख सकते हो, पर फिर भी मैं आपका इसका सॉल्यूशन भी बता देता हूँ कि किस प्रकार से आपको भाग देना है इसका। तो इसका आंसर भी चलिए देखते हैं। तो देखिएगा आप यहाँ पर देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर दस बारह पंद्रह में आपको तीन से भाग देना था, तो इस प्रकार से आप पूरा भाग देके यहाँ पर आप इसको बता सकते हो। तो जो कि आपने इसको भाग देना तो बिल्कुल आपको अच्छे से आता होगा, आप सभी लोगों ने इसको अच्छे से भाग देके लिखना सीख लिया होगा। तो चलिएगा आप आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर ग्यारह का उत्तर भी देख लेते हैं कि किस प्रकार से आपको क्वेश्चन नंबर ग्यारह का उत्तर तैयार कर लेने हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये क्वेश्चन नंबर ग्यारह का उत्तर यहीं पर दिया गया है, पर पहले हम इसका क्वेश्चन देखते हैं कि क्वेश्चन आपसे परीक्षाओं में क्या पूछा जाएगा। तो देखिएगा आप यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित पर बहुपद पाँच एक्स माइनस चार एक्स स्क्वायर प्लस तीन के मान ज्ञात कीजिए, यानी कि आपको इसके मान पूछे गए हैं। एक बार आपको क्या रखना है, एक्स बराबर जीरो रख के निकालना है और एक्स बराबर माइनस एक रख के निकालना है। तो चलिएगा इसको भी देख लेते हैं किस किस प्रकार से आपको ये बना लेना है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का उत्तर हम देखेंगे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह का उत्तर किस प्रकार से आपको लिखना है। तो यहाँ से आप देख पा रहे हो इस जगह से आपसे क्वेश्चन नंबर ग्यारह पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपको क्या करना है देखिएगा। पहला क्वेश्चन था x बराबर जीरो लेने पर, तो x बराबर जीरो लेने पर क्या होगा कि जहाँ जहाँ पर भी x है ना उस जगह पे हम क्या रख देंगे जीरो। तो देखिएगा पाँच एक्स माइनस चार एक्स की घात दो प्लस तीन था ना, तो इसमें हमने x की जगह जीरो रख दिया, यहाँ पर भी x की जगह जीरो रख दिया और यहाँ पर तीन को रहने दिया। अब देखिएगा यहाँ पर पाँच का जो गुणा जब जीरो से होगा तो ये भी जीरो हो जाएगा, यानी कि ये पूरा फैक्टर क्या हो गया, जीरो। उसी प्रकार से माइनस चार का गुणा जीरो से होगा तो ये भी पूरा फैक्टर क्या हो गया, जीरो हो गया। अब ये दोनों तो जीरो हो गए, अब ये क्या अपने पास में बचा तीन, तो इस प्रकार से x बराबर जीरो लेने पर तीन आपके पास में बचता है। अब चलेगा अगला था x बराबर माइनस एक लेने पर, x बराबर क्या लिया, माइनस एक्स ले एक लेने पर क्या हुआ, देखिएगा यहाँ पर जो एक x था इसकी जगह पर हमने माइनस एक रख दिया, यहाँ पर भी जो x था इसकी जगह पर हमने माइनस एक रख दिया। तो इस प्रकार से जब पाँच का गुणा माइनस एक से होगा तो ये पच्चीस पाँच माइनस एक्स पाँच माइनस हो गए हो जाएंगे। और उसी प्रकार से जब माइनस चार का गुणा माइनस के एक से होगा तो सबसे पहले तो आप इसको यहाँ पर देख लीजिएगा, सबसे पहले माइनस के ऊपर भी स्क्वायर चढ़ा हुआ है, यानी कि माइनस एक का गुणा जब माइनस एक से होगा तो ये प्लस का एक बन जाएगा। फिर जब इसका माइनस चार से गुणा करेंगे, इसका जब माइनस चार से गुणा करेंगे तो ये माइनस का चार हो जाएगा। तो इस प्रकार से माइनस का चार आ गया और प्लस का तीन ऐसा कैसा ही है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो तो देखिएगा माइनस चार और माइनस के पाँच ये दोनों मिलके क्या हो जाएंगे, माइनस के नौ हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे, माइनस के नौ। अब यहाँ पर प्लस का तीन है तो प्लस का तीन और माइनस के नौ में से अगर ये घटाया जाएगा तो माइनस के छः यहाँ पर बच जाएंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों मैंने आपको पूरा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का उत्तर पूरा समझा दिया है। चलिएगा अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह का उत्तर। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर बारह यहाँ पर दिया गया है, पर पहले हम ये तो जान लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर बारह में आपसे पूछा क्या जाएगा, किस प्रकार का क्वेश्चन होगा। तो सबसे पहले हम इसका क्वेश्चन देखते हैं, इसके बाद में हम इसका उत्तर देखेंगे। तो कुछ इस प्रकार का क्वेश्चन आपका बारह होने वाला है। आकृति में यदि ए बी ए बी समानुपाती है सी डी के, तो इस प्रकार से आपको पूरा ये बनाना है। तो देख सकते हो आप यहाँ से ये पूरा का पूरा सिद्ध करके आपको बताना है, यानी कि ये पूरा सिद्ध करने वाला सवाल है, इसका कोई भी उत्तर आपको निकल के सामने नहीं आएगा, सिर्फ आपको इसको सिद्ध करके इस प्रकार से बताना है। तो पूरा का पूरा ये जो सवाल है ना, बिल्कुल आपसे परीक्षाओं में इसी प्रकार से पूछा जाएगा। तो चलेगा, इसको पूरा मैं बता देता हूँ कि किस प्रकार को आपको इसको पूरा लिख लेना है और हल करना है। तो चलिए इसका सोल्यूशन भी हम देखते हैं कि किस प्रकार से आपको इसका सोल्यूशन बनाना है। पूरा वीडियो देखकर जरूर जाइएगा, पूरा का पूरा क्वेश्चन नंबर छः से लेकर तेईस तक के प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर मैं आपको इसी वीडियो में देने वाला हूं। और बत्तीस नंबर के ऑब्जेक्टिव के लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, तो इसलिए पूरा सॉल्यूशन वाला वीडियो जरूर देख के जाइएगा, जिससे कि आपको पूरा ये question paper समझ में आ सके। तो यहाँ से यहाँ से आप देख पा रहे हो इस जगह पर आपको क्वेश्चन नंबर बारह का उत्तर दिया गया है। तो देखिएगा यहाँ पर क्या लिखा है, ये पूरा इस प्रकार से आपको पूरा ये लिख लेना है। अगर आप इसको पूरा परीक्षाओं में इसी प्रकार से लिखकर आओगे तो इसके आपको पूरे के पूरे नंबर मिलने वाले हैं। पूरे आप इसको यहाँ से देख सकते हो। इस प्रकार से अगर आप पूरा परीक्षाओं में लिख कर आओगे तो इसका पूरा का पूरा क्वेश्चन का नंबर आपको परीक्षाओं में मिलने वाला है। तो इस प्रकार से पूरा आपको ये लिख देना है पूरा। अगर आप चाहे तो एक स्क्रीनशॉट पूरा आप इसको ये ले सकते हो यहाँ से।
एक ये ले सकते हो और एक अगला स्क्रीनशॉट आप इस प्रकार से ये ले सकते हो और आगे ये ले सकते हो। और आगे अब हम क्वेश्चन नंबर तेरह को देखने वाले हैं कि क्वेश्चन नंबर तेरह का उत्तर क्या होगा। पर सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर तेरह को जान लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर तेरह में आपसे पूछा क्या गया है, किस प्रकार से आपको इसका सॉल्यूशन बनाना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर तेरह में आपसे क्या पूछा गया है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर तेरह में आपसे प्रश्न पत्र में क्या पूछा गया है। आप पूरा वीडियो देखकर ज़रूर जाइएगा। अगर आपने पूरा वीडियो देखा तो आप ये समझिएगा कि धमाल मचा दोगे परीक्षा प्रश्न पत्र में। जो भी आपकी परीक्षा होगी ना, आप चाहे किसी भी ज़िले से बिलोंग कर रहे हो, बिल्कुल आप धमाल मचा दोगे। तो ये क्वेश्चन नंबर तेरह में क्या पूछा गया है, एक चतुर्भुज के कोण छः अनुपात दस अनुपात अठारह अनुपात छब्बीस अनुपात में है, इस चतुर्भुज के सभी कोणों ज्ञात कीजिएगा। तो आपको इसके चतुर्भुज के सभी कोण ज्ञात करने हैं, पर उनका अनुपात ये दिया गया, यहाँ पर इसके अनुपातों का योग ये दिया गया है। तो इस प्रकार से आपको इसके कोण ज्ञात करने हैं। तो देखिएगा ये क्वेश्चन पूरा आप इसको नोट कर लीजिएगा। अब इसके बाद में इसका अनुपात आपको किस प्रकार से हल करना है वो भी हम देखते हैं कि किस प्रकार से इसका हल आपका निकल कर सामने आने वाला है। तो चलिएगा पूरा आप इसको देख लीजिएगा। अब चलिए इसका हल देखते हैं कि किस प्रकार से आपको इसका हल पूरा तैयार कर लेना है। तो ये जो आपने क्वेश्चन नंबर तेरह देखा, ये बड़ा ही सरल सवाल है। देखिएगा आपको किस अनुपात में लिखना था, छः अनुपात दस अनुपात अठारह अनुपात और छब्बीस अनुपात में। तो आपको क्या करना है, तो देखिएगा यहाँ पर छः के साथ में एक्स लगा दिया, दस के साथ में एक्स और अठारह के साथ में एक्स और छब्बीस के साथ में भी आपने एक्स लगा दिया और बराबर में आपने कितना लिख दिया, तीन सौ साठ। तीन सौ साठ क्यों लिख दिया, क्योंकि चतुर्भुज के तीनों कोणों का जो योग होता है ना वो तीन सौ साठ होता है, इतना आप भी जानते हो। तो ये सभी जो मिलके है ना चतुर्भुज के कोण हैं और कितना बन रहा है तीन सौ साठ। तो सबसे पहले हम एक्स बराबर निकालते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख पा रहे हो, तो देखिएगा ये सारे जोड़ने पर कितने एक्स हो जाते हैं, साठ एक्स हो जाते हैं। तो अब अपन एक एक्स का निकालते हैं तो साठ को हमने यहाँ पे गुणा में ले लिया और एक्स को यहाँ पर रहने दिया, तो इससे हमने इसको काट दिया तो एक्स बराबर कितना आ गया छः, यानी कि इस एक्स की वैल्यू कितनी है छः। तो अब देखिएगा हम कैसे इसका एक एक का मान निकालते चलते हैं। तो देखिएगा पहला दिया गया था छः एक्स, तो देखिएगा छः एक्स है और छः को छः ही रहने दिया और एक्स की जगह पर हमने छः रख दिया, क्योंकि एक्स बराबर हमने छः प्राप्त कर लिया था। अब छः का गुणा छः से होगा तो ये छत्तीस हो जाएगा। उसी प्रकार से अगला दिया गया था दस एक्स, तो दस एक्स को हमने यहाँ पे लिखा, दस को दस रहने दिया और एक्स की जगह पर छः लिख दिया। दस का गुणा छः से होगा तो ये साठ हो जाएगा। उसी प्रकार से अठारह है तो अठारह को हमने यहाँ पर लिखा है और अठारह का गुणा छः से किया। क्यों किया, क्योंकि x के बराबर हमने क्या प्राप्त कर लिया है, छः को प्राप्त कर लिया है। तो अठारह का गुणा छः से होगा तो ये एक सौ आठ हो जाएगा। उसी प्रकार से छब्बीस एक्स था तो छब्बीस को ऐसा कैसे लिखा और x की जगह पर हमने क्या रख दिया, छः को रख दिया। तो इस प्रकार से छब्बीस का गुणा इससे होगा तो ये एक सौ छप्पन हो जाएगा। तो देख सकते हो कि जो छः अनुपात था वो छत्तीस आया, ये साठ आया, ये एक सौ आठ आया और ये छप्पन आया। तो इस प्रकार से बड़ा ही सरल सा क्वेश्चन है, आपको ये परीक्षाओं में बिल्कुल भी छोड़कर नहीं आना है, पूरी तरह से आपको इस प्रकार से हल इसको कर लेना है।
तो चलिएगा अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चौदह पूछा गया है, जिसका सॉल्यूशन यहाँ पर दिया गया है। पर हम सबसे पहले क्वेश्चन नंबर चौदह को, को देख लेते हैं कि चौदह में आपसे पूछा क्या जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर चौदह में आपसे क्या पूछा जाएगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर चौदह में आपसे पूछा गया है सरल कीजिए। क्या पूछा गया है? सरल कीजिए। यह आपसे तीन नंबर का क्वेश्चन होगा, पूरी तरह से आप इसको देख सकते हो। तो किस प्रकार से आपको ये सरल करना है वो भी हम देखते हैं, समझते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चौदह ये होगा और चौदह के अथवा वाला ये क्वेश्चन है पूरा का पूरा आप इसको यहाँ से देख सकते हो। तो चाहे तो आप ऊपर वाला कर सकते हो या ये वाला आप पूरा कर सकते हो। तो चलिएगा इसको हल करके देखते हैं कि किस प्रकार से आपको क्वेश्चन नंबर चौदह को हल करना है। तो यहाँ से आप देख सकते हो पहला दिया गया था सरल कीजिएगा। देखिएगा यहाँ पर माइनस तीन था, इसका गुणा करना था माइनस दो से, तो इन दोनों का गुणा होगा तो प्लस का छः आ जाएगा। उसी प्रकार से अगला दिया गया था, यहाँ पर आप देख सकते हो माइनस ग्यारह का गुणा पाँच से करना था तो ग्यारह पाँच पचपन हो जाएगा, जो कि माइनस में होगा। आगे यहाँ पर सात का गुणा माइनस चार से करना था तो ये माइनस का अट्ठाईस आपका आ जाएगा। तो इस प्रकार से पूरा का पूरा आपको इस प्रकार से सॉल्यूशन पूरा बना लेना है। चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का उत्तर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। किसका उत्तर? क्वेश्चन नंबर पंद्रह का उत्तर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। पर सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपसे क्या पूछा जाएगा। जी हाँ बिल्कुल, हम सबसे पहले ये देखेंगे कि क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपसे पूछा क्या जाएगा। तो चलिएगा देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपसे क्या पूछा जाएगा। तो यहाँ पर प्यारे विद्यार्थियों आप देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपसे पूछा गया है four A minus two B minus तीन सी का स्क्वायर को प्रसारित रूप में आपको लिखना है। चाहे तो आप ऊपर वाला कर सकते हो या उसके अथवा वाला भी आप इसको कर सकते हो। तो चाहे तो आप ये वाला कर लें या चाहे ये वाला कर लें, कोई सा भी क्वेश्चन आप इसको कर सकते हो। तो देखिएगा इसका सॉल्यूशन मैं आपको बताता हूँ, पर वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। जितने भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। तो चलिएगा देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर पंद्रह का उत्तर किस प्रकार से आपको परीक्षाओं में पूरा लिख कर आना है। तो यहाँ से आप देख पा रहे हो ये जो दिया गया था वो किस उस इस रूप का था, x plus y plus z का स्क्वायर। तो अगर इसको विस्तारित रूप में लिखा जाए तो वो कुछ इस प्रकार से हो जाएगा। तो देखिएगा ये पूरा जो था ना इसको हम इस प्रकार से पूरा विस्तारित रूप से लिख पाते हैं। तो देखिएगा हमारे क्वेश्चन में क्या दिया गया था, four A plus two B. तो इस प्रकार से आपको पूरा का पूरा सॉल्यूशन इस प्रकार से पूरा लिख लेना है। देखिएगा इस सूत्र के रूप में पूरा आप इसको इस प्रकार से जमा सकते हो। तो पूरा का पूरा मैंने आपको क्वेश्चन नंबर पंद्रह का उत्तर पूरा बता दिया है, तो आप इसको यहाँ से इसको नोट इस प्रकार से कर सकते हो। चलिएगा अब आगे देखते हैं। आगे हमको क्वेश्चन नंबर चौदह का उत्तर देख, क्वेश्चन नंबर सोलह का उत्तर देखना है। तो देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर सोलह में आपसे क्या पूछा गया है। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर सोलह का उत्तर किस प्रकार से आपको तैयार पूरा करना है।
तो आगे आप यहाँ पे देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर 16 में ये आपसे पूछा गया निम्नलिखित संख्या युग्मों को कार्तीय तल में बिंदुओं के रूप में आलेखित आपको करना है। तो ये आपसे पूछा गया है या उसी के अथवा वाला भी आप ये कर सकते हो। तो देखिएगा यहाँ पर अक्षों पर दूरी उपयुक्त एकक लेकर नीचे सारणी में दिए गए बिंदु पर आपको यह आलेखित करनी है। तो पूरा आप या तो ऊपर वाला कर सकते हो या नीचे वाला कर सकते हो। तो देखिएगा ये क्वेश्चन नंबर सोलह में आपसे पूरा पूछा गया है। तो चलिएगा इसका सोल्यूशन हम देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 16 का जो अथवा वाला है मैंने बताया था, तो ये अथवा वाला उत्तर है, पूरी तरह से आप इसको इस प्रकार से लिख सकते हो। यानी कि देखिएगा बड़े ही सावधानी से आपको इस प्रकार से पूरा ग्राफ तैयार कर लेना है। तो इस प्रकार से आपको पूरा लिख देना है। क्वेश्चन नंबर 16 के अथवा वाले का ये पूरा उत्तर यहाँ पर दिया गया है, पूरा आप इसको इस प्रकार से लिख सकते हो। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर 17 का उत्तर भी देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 17 में आपसे क्या पूछा गया है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर 17 का उत्तर भी हमारे द्वारा पूरा तैयार कर लिया गया है। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 17 में आपसे क्या पूछा गया है। तो आप इस जगह से देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर 17 में ए बी सी और डी बी सी समान आधार बी सी पर स्थित दो समबाहु त्रिभुज है, देखिए आकृति दर्शाइए। ए बी ए बी डी बराबर ए सी डी है, ये आपको दर्शाना है। तो देख सकते हो आप इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर सत्रह आपसे पूछा जाएगा और उसी के अथवा में भी आपसे ये क्वेश्चन पूरा पूछा जाएगा। चाहे तो आप ये वाला कर सकते हो या ऊपर वाला ये वाला कर सकते हो, यानी कि ये थोड़े सिद्ध करने वाले सवाल है, यानी कि थोड़े ये आपके लिए थोड़े से अटपटे ज़रूर हो सकते हैं, पर क्या करें, आपको नंबर चाहिए है अगर, तो आपको इसको पूरा याद करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं कि इसका सॉल्यूशन आपको किस प्रकार से पूरा बना लेना है। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का उत्तर हम देखते हैं। तो इस प्रकार से आप देख सकते हो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सत्रह का उत्तर दिया गया है। तो पूरा का पूरा आप यहाँ से इसका उत्तर यहाँ से नोट कर सकते हो। इस प्रकार से पूरा का पूरा आपका ये उत्तर कंप्लीट हो जाएगा। तो प्यारे दोस्तों, विद्यार्थियों, मैंने आप सभी को अभी तक क्वेश्चन नंबर छः से लेके सत्रह तक के प्रत्येक प्रश्न का उत्तर बता दिया गया है। आगे के कुछ प्रश्न और जो बचे हुए हैं उनके उत्तर भी हम देख लेते हैं, पर वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है मेरी कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्यारे विद्यार्थियों आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि आप सबको हमारे द्वारा अपलोड होने वाले वीडियो बराबर मिलते रहे। तो प्यारे विद्यार्थियों आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि आप सभी को हमारे द्वारा अपलोड होने वाले वीडियो, प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। तो आगे का क्वेश्चन देखते हैं अब कि क्वेश्चन नंबर 18 में आपसे क्या पूछा जाएगा। पूरा का पूरा सॉल्यूशन मेरे द्वारा आप सभी को प्रोवाइड करवाया जा रहा है। इसमें से जो 32 नंबर के ऑब्जेक्टिव बचे हैं उसके ऊपर भी आपको जल्द ही वीडियो मिल जाएगा। तो आप सभी लोग तब तक इस चीज़ों को ज़रूर अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा। पूरा का पूरा आपसे question paper में यही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो चलिएगा आगे की क्वेश्चन भी देख लेते हैं।
तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो इस जगह से आपसे क्वेश्चन नंबर 18 पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 18 में आप देख सकते हो क्या पूछा गया है। सिद्ध कीजिए कि एक वृत्त के केंद्र पर जीवा पर जीवा को समद्विभाजित करके खींची गई रेखा जीवा पर लंब होती है। ये आपको पूरा बताना है, तो आप इसको यहाँ से नोट कर सकते हो। तो पूरा का पूरा ये क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन नंबर 18 में पूरा पूछा जाएगा, तो आप इसको यहाँ से देख सकते हो। तो चलिएगा देखते हैं कि इसका उत्तर आपको किस प्रकार से पूरा लिख लेना है। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 18 का उत्तर आपको किस प्रकार से पूरा कंप्लीट करना है। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 18 का उत्तर आपका किस प्रकार का होगा। तो ये रहा दोस्तों, आप यहाँ से देख सकते हो ये पूरा क्वेश्चन नंबर 18 का उत्तर है। पूरी तरह से आप इसको यहाँ से नोट कर सकते हो। इस प्रकार से आपका क्वेश्चन नंबर 18 का पूरा सॉल्यूशन आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो पूरा का पूरा ये जो मैं आपको बता रहा हूँ पूरा आप इसको नोट कर लीजिएगा। और उसी के नीचे यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर उन्नीस का उत्तर देखने को मिलेगा। पर सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर उन्नीस में आपसे पूछा क्या जाएगा। तो चलिएगा देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर उन्नीस में आपसे क्या पूछा जाएगा, किस प्रकार का क्वेश्चन होगा जो कि आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस में आपसे पूछा जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर उन्नीस में आपसे क्या पूछा जाएगा। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर उन्नीस में आपसे क्या पूछा गया है। साठ डिग्री का कोण बनाकर उसका समद्विभाजक आपको खींचना है और उसी के अथवा में आप यहाँ पर देख पा रहे हो एक समबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए जिसकी भुजा चार सेंटीमीटर की हो। तो चाहे तो आप ऊपर वाला कर सकते हो या नीचे वाला क्वेश्चन आप हल कर सकते हो। तो देखिएगा इसका क्वेश्चन का आंसर भी हम देख लेते हैं। तो ये आप यहाँ से देख पा रहे हो, देख सकते हो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का उत्तर यहाँ पर दिया गया है। पूरा का पूरा आप इसको यहाँ से नोट कर सकते हो। ये क्वेश्चन नंबर उन्नीस का पूरा उत्तर दिया गया है। तो इस प्रकार से आप पूरा इसको देख सकते हो। ये क्वेश्चन नंबर उन्नीस का उत्तर है, पूरा का पूरा आप इसको यहाँ से देख लीजिएगा और इस प्रकार से पूरा आपको ये लिखना है। तो ये पूरा आप इसको देख सकते हो। इस प्रकार से पूरा का पूरा आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस का पूरा उत्तर यहाँ से हो जाएगा। तो पूरा का पूरा हल आप यहाँ से देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का उत्तर पूरा मैंने आपको यहाँ से बता दिया है। तो पूरा आप इसको यहाँ से लिख लीजिएगा, पूरा आप इसको यहाँ से नोट कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का पूरा उत्तर यहाँ पर दिया गया है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर बीस में आपसे क्या पूछा जाएगा। तो यहाँ से आप देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर बीस में आपसे क्या पूछा गया है। एक समद्विबाहु त्रिभुज की परिमाप 30 सेंटीमीटर है और उसकी बराबर भुजाएँ 12 सेंटीमीटर है। इस त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। तो चलिएगा देखते हैं कि इसका क्वेश्चन का आंसर आपको किस प्रकार से पूरा बना लेना है। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 20 का उत्तर किस प्रकार से आपको परीक्षाओं में लिखना है। तो ये आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ये क्वेश्चन नंबर 20 का पूरा सोल्यूशन है, देख सकते हो। माना त्रिभुज की तीसरी भुजा x है, परिमाप कितना है 30 सेंटीमीटर, अर्ध परिमाप कितना हो जाएगा 30 का आधा 15 हो जाएगा, यानी कि अर्ध परिमाप कितना हो गया आपका 15 हो गया। तो ये आप देख सकते हो, ये थोड़ा तेरह जैसा लग रहा है, ये कितना है 15 आपका अर्ध परिमाप हो गया। तो देखिएगा दो रेखा कोण क्या है, तो आपको इस प्रकार से पूरा ये लिख लेना है। और इसका ये जो सूत्र आपको यहाँ पर दिया गया है, देखिएगा ये इस ये सूत्र लगा के आपको पूरा इसका आंसर निकाल लेना है। तो देखिएगा यहाँ पर ए क्या है, देखिएगा यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर जो दिया गया ए फर्स्ट भुजा, बी सेकंड भुजा और सी जो है थर्ड भुजा। तो इस प्रकार से आपको ये पूरा लिख देना है और ये पूरा सॉल्यूशन करने के बाद में आपका ये उत्तर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि पूरा आपने इसको देख लिया होगा और समझ लिया होगा। देखिएगा अब अंतिम समय की ओर बिल्कुल है। क्वेश्चन नंबर आप जो है सिर्फ 21 बचा है, 22 बचा है और 23 बचा है। सिर्फ तीन ही क्वेश्चन बचे हैं जो कि मैंने पूरे आपको प्रोवाइड करवा दिए हैं। यानी कि क्वेश्चन नंबर 6 से लेके 20 तक का सॉल्यूशन अभी तक हमने देख लिया है। अब सिर्फ 21, 22 और 23 ही क्वेश्चन बचे हैं। तो चलिए जल्दी से इन क्वेश्चन के सॉल्यूशन भी हम देख लेते हैं और जान लेते हैं। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर 21 का सॉल्यूशन देखते हैं, पर सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर 21 को समझ लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर 21 में आपसे पूछा क्या जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 21 में आपसे क्या पूछा जाएगा। तो यहाँ से आप देख पा रहे हो प्यारे दोस्तों, उस गोले की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसका पृष्ठीय क्षेत्रफल एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो देखिएगा ये जो है ना आपसे क्वेश्चन नंबर 21 में पूछा जाएगा। कहाँ पर क्वेश्चन नंबर 21 में आपसे ये पूछा जाएगा। पूरी तरह से आप इसको देख सकते हो, यहाँ से भी आप देख सकते हो, ये आपसे उसी में उसके अथवा में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आप सभी लोगों को इसको देख लेना है और समझ लेना है। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 21 में आपसे क्या क्वेश्चन पूछा गया है और क्या इसका सॉल्यूशन बनने वाला है। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 21 का उत्तर आपको किस प्रकार से तैयार करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस जगह पर क्वेश्चन नंबर 21 का पूरा सॉल्यूशन प्रोवाइड आपको करवाया गया है। पूरी तरह से आप यहाँ से देख सकते हो, यहाँ से आप पूरी तरह से देख सकते हो। देखिएगा क्या लिखा है, गोले के लिए माना आर सेंटीमीटर गोले की त्रिज्या है, पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है एक सौ चौवन सेंटीमीटर। तो यहाँ पर आपको ये सूत्र लगा देना है, बराबर में आपको एक सौ चौवन लिख देना है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि पूरा जब आप इसको आर स्क्वायर को आगे ले लेना है, पूरा इसको इधर पलटी मारेंगे तो ये कुछ इस प्रकार से काटा पीटी इसकी हो जाएगी और बराबर में आपको सात इस प्रकार से बच जाएगा और आर बराबर आपका जो आंसर आएगा सात बटे दो आ जाएगा और पूरा इसको काटेंगे तो तीन दशमलव पाँच आ जाएगा। और उस प्रकार से जब आप आयतन का सूत्र लगा देना है, आयतन का सूत्र लगाने के लिए हमको आर चाहिए था, क्योंकि आर निकालने के लिए हमने ऊपर का पूरी प्रक्रिया की है। जब हम आर निकाल के यहाँ पर लगा देंगे तो पूरा का पूरा आपका सॉल्यूशन इस प्रकार से पूरा बन जाएगा और आगे आपका ये आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से पूरा का पूरा आपको ये पूरा कर लेना है। अब आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22 का उत्तर के क्वेश्चन नंबर 22 का उत्तर आपको किस प्रकार से पूरा बनाना है। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 22 का उत्तर आपका किस प्रकार से तैयार होगा, क्या सारे क्वेश्चन इसमें से आपसे पूछे जाएंगे।
तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर 22 में आपसे क्या पूछा गया है, एक राज्य में विधानसभा के चुनाव में विभिन्न राजनीतिक पार्टियों द्वारा जीती गई परिणाम नीचे दिए गए हैं। तो आप पूरी तरह से यहाँ से इसको देख सकते हो, पूरा एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। अब चलिए इसका आंसर भी देख लेते हैं कि किस प्रकार से आपको इसका आंसर कंप्लीट करना है। तो पूरी तरह से आप ये देख पा रहे हो, ये क्वेश्चन नंबर 22 में आपसे पूछा जाएगा। चलिए इसका आंसर देखते हैं कि किस प्रकार से आपको इसका आंसर तैयार करना है। तो इस प्रकार से आपको पूरा आरेख बना के बता देना है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो तो देखिएगा यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 22 में आपसे पूरा ये पूछा गया है। पूरी तरह से आप इसको देख सकते हो, यहाँ से आप पूरी तरह से इसको पूरा का पूरा देख सकते हो। इस प्रकार से पूरा आपको ये बना के लिख देना है और पूरा इसको इस प्रकार से समझा देना। तो पूरा का पूरा आप इसको देख सकते हो, इस प्रकार से पूरा आपको ये लिख देना है और समझा देना है। लास्ट में एक क्वेश्चन और बचा हुआ है, आप यहाँ पे देख पा रहे हो, देखिएगा ये लास्ट वाला क्वेश्चन आपका है कि क्वेश्चन नंबर तेईस में आपसे क्या पूछा जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर तेईस में क्वेश्चन क्या होगा और क्या इसमें से आपसे पूछा गया है। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर तेईस में आपसे क्या पूछा गया है। तो यहाँ से आप देख पा रहे हो क्वेश्चन नंबर तेईस में आपसे पूछा गया है, एक पासे को एक हज़ार बार फेंकने पर ये परिणाम प्राप्त होते हैं, सारणी में दी गई परिणामों को प्रायिकता ज्ञात कीजिएगा। आपको ये पूरा का पूरा इसका सॉल्यूशन बनाना है किस प्रकार से। तो सबसे पहले देखिए मैं आपको बता देता हूँ, यहीं पर देखिएगा पूरा जो पासे को फेंका गया कितनी बार फेंका गया, एक हज़ार बार, और एक कितनी बार आया उसमें से इतनी बार, दो कितनी बार आया ये बार। देखिएगा पासा क्या होता है, आपने लूडो गेम जरूर खेला होगा, उसमें जो डाइस होता है ना उसमें छः कोने होते हैं, यानी कि छः उसके आ, वो रहते हैं। तो इस प्रकार से प्रत्येक में एक अंक रेखा रहता है, किसी में एक, किसी में दो, किसी में तीन, किसी में चार, किसी में पाँच और किसी में छः। जब उस पासे को एक हज़ार बार फेंका गया तो एक आ, एक सेवेंटी बार ये इतना आया और दूसरी बार इतना आया, इस प्रकार से ये पासा पूरा फेंका गया और इतने इसके आंसर आए। अब देखिएगा इसकी प्रायिकता आपको क्या लिखनी है, तो देखिएगा एक अंक आने की प्रायिकता क्या हो जाएगी। देखिएगा पासे को कुल फेंका गया कितनी बार, एक हज़ार बार, और ये आए आपका एक सात नौ बार, तो एक अंक आने की प्रायिकता ये हो गई। और दो अंक आने की प्रायिकता क्या होगी, तो दो अंक आने की प्रायिकता क्या हो जाएगी, एक सौ पचास बटे एक हज़ार, कितनी हो जाएगी, एक सौ पचास बटे एक हज़ार। तो पूरा आपको इस प्रकार से इसका आंसर बना लेना है। तो चलिए फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि पूरा आपको लिखना किस प्रकार से ये। तो यहाँ पर पूरा का पूरा आपको विधि विधान से इस प्रकार से लिखना। देखिएगा क्या लिखा है, एक अंक की प्राप्त करने की प्रायिकता क्या होती है, ये इसका सूत्र है और इस प्रकार से ये इसका आंसर हो जाएगा। और अगला आप देख पा रहे हो यहाँ पर दो अंक प्राप्त करने की प्रायिकता क्या पास है में, ये इसका सूत्र है और ये इसका आंसर हो जाएगा। और तीन अंक प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है, ये आप देख सकते हो, ये इसका सूत्र है और ये इसका आंसर हो जाएगा। और चार अंक प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है, तो इस प्रकार से आप पूरा इसको देख सकते हो, ये चार अंक प्राप्त करने की प्रायिकता है और ये इसकी पाँच अंक प्राप्त करने की प्रायिकता है और ये इसके छः अंक प्राप्त करने की प्रायिकता है। तो पूरा का पूरा मैंने आपको बता दिया है। इस प्रकार से मैंने आपको क्वेश्चन नंबर छः से लेकर तेईस तक के प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर इस वीडियो में दे दिया है।
बत्तीस नंबर के ऑब्जेक्टिव के लिए आपको जल्द ही एक नया वीडियो मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इसी के साथ में मैं आप सभी को वार्षिक परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नमस्कार।